गुड मॉर्निंग, आर्यन। और ये पिछली क्लास हमने संधि, आज हमारा जो है वो कारक बताया था, वैसा ही हमारा टॉपिक चल रहा है। देखिए आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो कारक है। और पहले मैं आपको बता दूं सभी लोगों को कि हमारा जो टॉपिक क्रम से चल रहा है अभी वर्णमाला हो चुका है, भाई वर्णमाला हमारा हो चुका है, वर्तनी वाला टॉपिक हो चुका है, बाकायदा लेक्चर हमारा क्रम से चल रहा है, उपसर्ग भी हमारा हो गया है, ठीक है, और चौथा हमारा प्रत्यय भी हमारा हो गया है, और लास्ट अभी हमारा परसों ये संधि ही निपटा है, ठीक है, संधि भी हमारा हो चुका है। तो पांचों टॉपिक मैंने कहा था चार टॉपिक पढ़ोगे, पांचवा टॉपिक इस पर डिपेंड है। अब हम समास के लिए हम अब छठा टॉपिक आज स्टार्ट कर रहे हैं, वो है कारक, ये छठा टॉपिक है। और इसके बाद तुरंत आपको समास मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि कारक से ही समास का बहुत बड़ा योगदान है, तत्पुरुष समास पूरा कारक के ऊपर डिपेंड है। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो कौन सा है, तो हमारा आज कारक होगा। तो सबसे मेन चीज देखिए, जो कारक होता है, एक होता है कारक, सॉरी, तो एक कारक हमारा जो होता है, आखिर ये क्या होता है, ये सारी चीजें बताएंगे आपको। और कारक के बाद कारक चिन्ह कौन से होते हैं, ठीक है, कारक चिन्ह, कारक चिन्ह या इसको हम परसर्ग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? परसर्ग भी कहते हैं। अगर इंग्लिश में बात की जाए तो इसको हम प्रीपोजिशन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रीपोजिशन। ये प्रीपोजिशन हमारा होता है। तो कारक हम पढ़ेंगे आज। कारक जो है किसी भी शब्द के पीछे अगर कोई परसर्ग या चिन्ह लगता है तो उसमें कारकता पता लगती है कौन से कारकता इसमें आएगी। और कारक जो हमारा हमेशा जो लगता है वो ध्यान रखिए, या तो संज्ञा में लगेगा या सर्वनाम में लगेगा, ठीक है, या संज्ञा में लगता है या फिर सर्वनाम में लगता है। दो टॉपिक इंपॉर्टेंट है। और जितनी भी पूरी आपकी जो भी जो हम पार्ट ऑफ स्पीच कहते हैं, विकारी अविकारी शब्द बनते हैं, वो सब संज्ञा से ही बनते हैं। जब कोई व्यक्ति हमें नहीं मिलता है वो हमारे लिए सर्वनाम होता है। जब हम उसका नाम जान जाते हैं, जैसे जिसे हम नहीं जानते वो हमारे लिए वह होता है। लड़की भी वह होती है, मगर जैसे ही हम उसका नाम जानते हैं तो चाहे वो राम हो चाहे वो सीता हो, ठीक है। तो इसका मतलब जब हम पहले नहीं जानते थे वो सर्वनाम था, और जिसको जान गए हम वो क्या हो गया, हमारा संज्ञा हो गया। तो यही संज्ञा सर्वनाम के पीछे जब प्रीपोजिशन मतलब परसर्ग लगती है तो वे कारक का निर्धारण करती है कि कारक कर्ता है, कर्म है, करण है, संप्रदान है, अपादान है, कर्ण है, संबंध है, कौन सा है, ये सब संबोधन है, ये सारी चीजें करती है। तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे, आगे देखेंगे कारक हमारा होता क्या, बहुत जरूरी है अभी। अब देखिए हमारा कारक क्या होता है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में, संज्ञा भी बताया मैंने, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध का बोध होता कारक है। जैसे राम ने रावण को बाण से मारा, तो एक तो ये हमारा हो गया, ये हमारा क्या है, परसर्ग है।
दूसरा को, ये क्या हमारा हो गया, ये भी हमारा परसर्ग हो गया। तीसरा हमारा से, ये भी हमारा क्या हो गया, परसर्ग हो गया। परसर्ग मतलब कारक चिन्ह हो गया। तो यही हमारी प्रीपोजिशन भी इंग्लिश में कहलाती है। अगर इंग्लिश में आपने पढ़ा हो तो इसको प्रीपोजिशन मतलब संबंध बोधक कहते हो। जब ये किसी भी संज्ञा का संज्ञा से संज्ञा का सर्वनाम से सर्वनाम का संज्ञा से अगर कोई संबंध बताता है तो ये कारक कहलाता है। अब इन्होंने कहा राम ने रावण को बाण से मारा, ठीक है, तो जब राम ने पहले ही रूप में अगर यह है तो ये कर्ता कारक होगा। दूसरा रावण को है तो ये कर्म होगा, और तीसरा बाण से है तो ये संप्रदान होगा, ठीक है। तो इस तरीके की चीजों को हम क्या कहते हैं, कारक कहते हैं। बाकायदा विशेष रूप से एक एक कारक अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे हम। और कारक का बहुत छोटा टॉपिक है मगर बड़ा अच्छा टॉपिक है, अच्छे से डिटेल से समझेंगे, ठीक है। तो ये कारक हो गया। आगे देखते हैं कि कारक में हमारा क्या होगा। ये देखिए कुछ कारक होते हैं, कारक के जो प्रकार होते हैं वो आठ प्रकार के होते हैं। और जो कारक है, कारक चिन्ह जिसको परसर्ग कहा जाता है, और इसकी थोड़ी सी परिभाषाएं डेफिनेशन है। देखिए कर्ता के लिए ने आता है और कहीं कहीं ने जो होता है वो नहीं भी आता है, ठीक है। जब ने नहीं आता है तो वहां देखेंगे, जहां ने आता वहां देखेंगे। भूतकाल में ने का यूज होता है। राम पढ़ता है तो राम ने पढ़ता है, कभी वाक्य नहीं होगा राम ने पढ़ा, तो ने जब लगेगा जब भूतकालिक क्रिया होगी, मतलब पढ़ा, तब लगेगा ने, ठीक है। ऐसे आपका को है, कहीं कहीं को लगता है और कहीं कहीं को नहीं लगता है। अब अगर सजीव की बात आ जाए, निर्जीव की बात आ जाए तो ध्यान रखना, जैसे राम पुस्तक पढ़ता है, राम कुत्ते को मारता है, तो कुत्ता सजीव है, कुत्ते को तो को लग गया इसके पीछे। राम लड़के को पढ़ाता है तो को लगेगा, मगर निर्जीव होगा। राम मोबाइल खरीदता है तो मोबाइल को खरीदता नहीं आएगा, को वहां पर छिपा रहता है, परसर्ग होता है, ठीक है। तो ये को संबंधित चीज है। अब देखो यहाँ क्या होगा, कर्ता ने मतलब क्रिया को करने वाला, जो क्रिया को करने वाला कर्ता सब्जेक्ट होता है। अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं क्या हूं, कर्ता। और आप अगर मुझसे पढ़ रहे हो तो आप क्या हो, कर्म हो। और मैं जिस साधन से, मार्कर से पढ़ा रहा हूं तो ये क्या है, इसका साधन है। किस चीज के लिए मैं पढ़ा रहा हूं आपको, ताकि आपकी वैकेंसी लग जाए, आपकी जॉब लग जाए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, संप्रदान हो जाएगा, ठीक है। आप मुझसे बहुत दूर बैठे हुए हो, इसका मतलब दूरी प्रकट हो रही है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा अपादान हो जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि आप मेरे अच्छे विद्यार्थी हो तो आपको, या आप मेरे अच्छे विद्यार्थी हो तो मेरा, मेरी, मेरे, ये क्या होता है, ये संबंध बोधक होता है, इसका मतलब संबंध कारक। तुम स्कूल में पढ़ते हो या घर में पढ़ते हो तो मैं या पर, ये क्या होता है, ये अधिकरण होता है। और मैंने आपसे कहा हो, आहा, अरे, अरे भाई आप रुक जाओ, तो अरे क्या होता है हमारा, ये अधिकरण होता है। तो सारी चीजों को हम यूज करके कारक बनाते हो, इसमें प्रीपोजिशन यूज होता है, साफ साफ देख लें। फिर हमारा कर्ता हो गया, कर्म हो गया। अगला हम देखेंगे करण।
करण मतलब से होता है, के द्वारा होता है, जुड़ने के अर्थ में होता है। जब कोई चीज जुड़े किसी से, जिस साधन से क्रिया हो, अब इसके एग्जाम्पल भी दूंगा, जिस साधन से क्रिया हो, आपने डंडे से मारा तो डंडा आपके हाथ में है, मैंने पेन से लिखा तो पेन मेरे हाथ में है, तो जब कोई चीज जुड़ने के अर्थ में होगा तो वहां पर करण होगा। संप्रदान कब होगा? के लिए, को, हेतु, निर्मित या वास्ते, कुछ भी ये आपके प्रीपोजिशन वर्ड आ सकते हैं जिसके लिए क्रिया की गई हो, जिसके लिए आपने क्रिया की कि मैं आपके लिए घर आया, भाई आपके लिए मैंने पढ़ाया, आपकी नौकरी के लिए पढ़ाया, तो ये क्या है? ये संप्रदान है। अपादान मतलब से, यहां भी से है और यहां भी से है, इससे का मतलब अलग होने के अर्थ में। मैं पीलीभीत से जाता हूं, मैं बरेली से जाता हूं, मैं यूपी से जाता हूं, मैं भारत से जाता हूं, पाकिस्तान से जाता हूं, अमेरिका से जाता हूं, कहीं से भी, फॉर एग्जाम्पल जितने भी चीजों से अलग होगा वहां पर आपका पृथकता का रूप होगा, वही आपका क्या होगा? अपादान होगा। संबंध हमारा क्या होता है? काकी के, रारी रे, नानी ने, जब भी संबंध किसी का हो, मैं उसका भाई हूं, वह मेरी बहन है, तो मेरा, मेरी, उसका, उसकी, उसका, ये उसने, उसने, ये सारी चीजें क्या होती हैं जिससे संबंध प्रकट हो, हमारा क्या कहलाता है? संबंध वाला कहलाता है। अधिकरण, अधिकरण में, पर, भीतर, आप घर में हो, आप कोचिंग में हो, आप स्कूल में हो, आप विद्यालय में कहीं पर भी हो, तो में मतलब क्रिया करने का स्थान आधार का बोध कराता है। उसके बाद है संबोधन, हे, ओ, अरे, अजी, ओहो, अजी सुनते हो, अरे ये क्या हो गया, ओ हो, ये अच्छी बात नहीं है। किसी को पुकारना या संबोधित करना, ऐसी चीजें हमारी संबोधन वाली बात कहलाती हैं। अब एक एक करके बढ़िया तरीके से कर्ता के, कर्म के, करण के, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन, आठों के हम अभी इसके उदाहरण एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल के माध्यम से पूरा की पूरा कारक आपको अब भी देखिए दस मिनट में क्लियर हो रहा है। देखते हैं आगे की स्लाइड में क्या है। तो यहाँ से आता है कर्ता कारक। ठीक है, कर्ता कारक में क्या है? मोहन लिख रहा है, तो काम कौन कर रहा है? मोहन। सूर्य चमकता है, कौन चमकता है? सूर्य चमकता है, कर्ता हो गया। बादल गरजते हैं, क्या गरजता है? बादल। तो मोहन, सूर्य, बादल, ये सभी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें कर्ता हैं। ठीक है, अब अगर यहाँ पर ये दो आपका ये कौन सा है, ये सारी अलग अलग क्रियाएं हैं, मगर जैसे ही भूतकालिक क्रिया आएगी, वर्तमान वर्तमान को छोड़कर, भविष्य को छोड़कर, वहां पर ने लग जाएगा। मोहन लिख रहा है, अगर यही शब्द होता मोहन ने लिखा, तो यहाँ पर लिखा शब्द आ गया, तो ये खा आ की मात्रा हो गई, इसका मतलब ये भूतकालिक क्रिया है, तब ने लगेगा, नहीं तो ने लगेगा। इस तरीके से कर्ता की पहचान होती है। आगे देखते हैं हम कर्म कारक, मतलब जिस चीज के लिए हम सारी मेहनत करते हैं। अगर आप पढ़ाई नौकरी के लिए कर रहे हैं तो नौकरी आपका कर्म है, घर में आप माता पिता की सेवा कर रहे हो तो माता पिता आपके कर्म हैं। तो ये सारी चीजें क्या है? कर्म है। रंजन पुस्तक पढ़ रहा है, तो रंजन तो करता है, मगर पढ़ किसको रहा है भाई?
पुस्तक को, तो ये कर्म है। रजनी ढोलक बजा रही, तो ढोलक शब्द क्या है? कर्म है। दूधिया ग्राहकों को दूध दे रहा है, ग्राहकों को दूध दे रहा है, ग्राहक भी कर्म है, दूध भी कर्म है, दुई कर्म क्रिया है। माँ बच्चों को खाना खिला रही है, बच्चों को भी कर्म है और खाना भी क्या है? कर्म है। तो अगर इसमें देखे जाए ओवरऑल हमारे क्या क्या चीज है, जरा टिक लगा लो। तो पुस्तक, ढोलक, ग्राहकों को दूध और बच्चों को खाना, ये सारे शब्द हमारे क्या हैं? ये कर्म हैं। क्या हैं ये? कर्म हैं। ठीक है, तो कर्म का भी एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। अब आता है करण कारक, जिससे कि साधन का पता लगता है, किसी साधन के द्वारा कोई कार्य किया गया हो वहां पर करण कारक होता है। फॉर एग्जाम्पल, उसने पेंसिल से चित्र बनाया, तो देखिए ये तो करता है, ये कर्म है, मगर ये कर्म करने के लिए उसको किस साधन की जरूरत पड़ी? पेंसिल की। तो ये चीज आपकी क्या है? करण। रविदास दाएं हाथ से लिखता है, तो लिखता है मगर किससे लिखता है? वो दाएं हाथ से, इस हाथ को उनने साधन बनाया। हम दही के साथ रोटी खाते हैं, तो रोटी कर्म है, हम करता है दही के साथ, तो ये क्या है आपका करण है। मैंने समाचार पत्र के माध्यम से जानकारी प्राप्त की, तो किस माध्यम से प्राप्त की, तो ये हमारा क्या है? करण है। सुनीता गाड़ी से मद्रास गया, किससे गया? गाड़ी से गया। तो जितने भी अंडरलाइन आपके हैं ये सारे करण कारक होते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला आपका है संप्रदान कारक। संप्रदान कारक में के लिए के अर्थ में आपका सेंस होता है, जैसे कि अध्यापक ने छात्रों के लिए पुस्तक लिखी, तो छात्रों के लिए, ठीक है, ये आपका संप्रदान है। अपनी पुस्तकें दूसरों को मत दो, तो दूसरों को, अब ये को के लिए भी आपका हो जाएगा पुस्तकें मत दो, तो इसका मतलब इसको मत दो, दूसरों को मत दो, तो दूसरों के लिए भी आपका क्या हो गया? संप्रदान। बाबू ने भिखारी को दस रुपए दिए, अब आप कहोगे सर जी को तो कर्म हो गया, पर ध्यान रखना जहां पर कोई चीज दी जाए दान संप्रदान कारक है। पेट के वास्ते मनुष्य नहीं करता, ठीक है, पेट के वास्ते मनुष्य क्या नहीं करता, तो पेट का वास्ता हो गया, ये भी पेट के लिए हो गया, ये संप्रदान कारक हो गया। अगला देखेंगे हम, अगला है अपादान कारक। अपादान का मतलब होता है कोई चीज किसी वस्तु से अलग हो या किसी स्थल तल से अलग, हमारा दान होता है, पृथकता दिखाता है। मोहन छत से कूदा, तो छत से तो अलग हो गया ये। वह कल ही दिल्ली से लौटा, किससे लौटा? दिल्ली से लौटा, दिल्ली छूट गया उसका। यह घर से कई बार भाग चुका है, तो घर से भाग गया, अब घर में थोड़ा ही है। यमुना यमुना तटी से निकलती है, तो यमुना जो है यमुनोत्री से निकलती है, जो यमुनोत्री से निकल कर आ रही है, अलग हो रही है। सुनील गाड़ी से गिर गया, तो गाड़ी अलग हो गई, ये अलग हो गया, तो ये सारे अलग वाले सब आपके अपादान, मतलब किसी से कोई चीज अलग हो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका है संबंध कारक। संबंध का आपको बताया था, किसी।
नाम का संज्ञा से होगा। जैसे कि उन्होंने कहा मोहन का मित्र, तो ये का जो है इससे क्लियर हो रहा है कि मोहन का मित्र, ये आपका क्या है, संबंध कारक। यह पुस्तक किसकी है, किसकी, की, काकी के, रारी रे, नानी ने। ये पुस्तक मेरी है, री, ठीक है। मैं अपना काम करती हूँ तो अपना नानी ने। राम लक्ष्मण का भाई है तो काकी के। तो ये सब आपके संबंध कारक हैं, बहुत ही आसानी से पहचान सकते हो। ये हिंदी में बहुत ही अच्छा इजी टॉपिक है। देखिए यही चीज इंग्लिश में थोड़ी टिपिकल हो जाती है प्रीपोजिशन वाली, मगर ये हिंदी में बहुत ईजी होती है। ठीक है, अगला टॉपिक देखेंगे हम, इसमें है अधिकरण कारक। इसमें मैंने बताया था मैं चिड़िया किस पर बैठी है, पेड़ पर, तो पर क्या है आपका अधिकरण कारक। घर के भीतर बैठो तो ये भीतर से संबंधित है क्या, अधिकरण कारक। कमरे के अंदर जाइए, के अंदर अधिकरण। गाड़ी चार घंटे में पहुंचेगी, कितने घंटे में, चार घंटे में। में तुम्हारे घर सोना बरसेगा, तो घर सोना बरसेगा मतलब घर में बरसेगा। यहाँ पर अंडरलाइन में छुपा हुआ है, फिर भी ये अधिकरण है। इस जगह पूर्ण शांति है, जगह मतलब इस जगह में पूर्ण शांति है, तो ये अधिकरण हो गए। आगे देखें, आगे आप देखें संबोधन कारक। संबोधन कारक क्या होता है आपका, हे भगवान मुझे दुष्टों से बचाइए, तो ये हे जो है ये आपका संबोधन कारक है। अरे भाई, भाई को अरे करके हम कर रहे हैं, संबोधन है देवियों और सज्जनों, कहते हैं लेडीज एंड जेंटलमैन। तो इस तरीके के शब्दों को हम क्या कहते हैं, संबोधित कहते हैं, तो इसको हम संबोधन कहते हैं। तो यही हमारे आठ प्रकार के हिंदी में कारक होते हैं और इन आठ कारकों के द्वारा ही हम पूरी वाक्य को, पूरी स्टोरी को, कहानी को कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये कारक इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप जब समास पढ़ेंगे तो तत्पुरुष समास पूरा कारकों पे डिपेंड है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। ये अलग बात है वहां संबोधन नहीं होता है, कर्ता नहीं होता है। उसके बाद के छह कारकों का हमारा समास विग्रह बनता है, मगर हमें पढ़ना तो आठों कारक है, क्योंकि पेपर में कारक से संबंधित क्वेश्चन भी आते हैं और समास से भी आते हैं। तो पहला हो गया कर्ता, दूसरा कर्म, फिर करण, फिर संप्रदान, अपादान, संबंध, फिर अधिकरण, फिर उसके बाद संबोधन। आठों याद कर लो, बाकायदा उसके कारक चिन्ह याद कर लो, उसके पूरे विभक्तियां याद कर लो, परसर्ग याद कर लो। इस तरीके से हमारा आज का टॉपिक बस छोटा सा टॉपिक था, ज्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, और बड़े अच्छे से डिटेल से ये टॉपिक हम आगे और भी कराएंगे दोबारा से, मगर अभी आप इससे समास की तैयारी करें, ठीक है। तो पूरा कारक आज हमारा कंप्लीट होता है, कल आपको मिलेंगे हम फिर समास के साथ, ठीक है। चलिए।